हेलो दोस्तों, मैं हूँ दिनेश के वोरा, चैनल फाइव हिंदी पे आपका स्वागत है। सरकार के खजाने के अंदर पैसे की भारी कमी होती जा रही है। टैक्सेस में जो इंक्रीज हुआ है छः महीने के अंदर वो सिर्फ छः से सात परसेंट का हुआ है, टारगेट सत्रह परसेंट से ज़्यादा का था। सरकार के होश उड़ गए हैं, देखा जाए तो उनके तोते उड़ गए हैं। सरकार को समझ नहीं आ रहा कि अब पैसा कहाँ से लाया जाए। रिजर्व बैंक से जो पैसा आया था एक लाख छिहत्तर हज़ार करोड़, वो भी ऐसे ही उड़नछू हो जाएगा, क्योंकि अट्ठाईस हज़ार करोड़ तो पहले फाइनेंशियल ईयर में ले चुके थे, तो अब एक लाख अड़तालीस हज़ार करोड़ ही आएगा। ऊपर से एक लाख पैंतालीस हज़ार का पैकेज दे दिया आपने, जो बड़े बड़े जो धन्ना सेठ हैं कॉर्पोरेट्स के, तो बाकी बचेगा क्या? कुछ नहीं। तो अब ये पैसे की कमी कहाँ से पूरी होगी? सरकार के पास है एक कामधेनु गाय, होली काउ, सोने के अंडे देने वाली मुर्गी, जिसे कहते हैं ऑयल कंपनीज। यानी कि जब कहीं पे कुछ नजर ना आए तो ऑयल कंपनीज के ऊपर टैक्स बढ़ा दो तो आपके पास चीजें आ जाएँगी। सरकार ने डिमांड रखी है कि पिछले साल आपने डिविडेंड दिया था 29,000 करोड़ का, ये तो वो है जो 3 लाख करोड़ के टैक्सेस के अलावा है। केंद्र सरकार को पेट्रोलियम से 3 लाख करोड़ के टैक्सेस एक साल में मिलते हैं और ये उसके अलावा है। डिविडेंड, जी हां डिविडेंड, प्रॉफिट का ऊपर जो टैक्स देना है वो अलग से है। हालात इस कदर खराब है कि अब डिमांड बढ़ा के बोला चौंतीस हजार करोड़ दो, और उसके लिए सरकार ने ऑयल कंपनीज को खुली छूट दे दी है, जितने दाम बढ़ाने बढ़ा लो, मुझे पैसे दो। अभी आप सोचिए कि आज से करीब करीब तीन महीने पहले अभी सरकार ने एक डोज और आने वाली है एक्साइज ड्यूटी हाइक की, जो मैंने आपको बताई थी, अभी शायद इसी हफ्ते में आ जाए। आपको यकीन नहीं आएगा कि ऑलरेडी पांच जुलाई के बाद में जो रेट है पांच रुपए से ज्यादा बढ़ चुके हैं डीजल और पेट्रोल में, पांच रुपए से तीन महीने के अंदर अंदर, और और बढ़ने जा रहे हैं। अगर आप यूपी वगैरह में देखेंगे, मध्य प्रदेश में देखेंगे, तो यूपी में तो ढाई रुपए एक्स्ट्रा और वहां पे सेल टैक्स लगा दिया गया, यानी कि वैट लगा दिया गया, तो वहां पे करीब आठ रुपए महंगा और हो गया है। तो अब ये चौंतीस हजार करोड़ की सरकार डिमांड की, मुझे पैसे दो, आप कहां से लाते हो मुझे नहीं पता, आप जनता के ऊपर और टैक्स डालो और आप उसका दाम बढ़ा दो। अब मुंबई में रेट हो गया अस्सी रुपए लीटर, अस्सी रुपए लीटर पेट्रोल का रेट है। सब क्या करोगे, अब देने पड़ेंगे। थोड़े दिनों में हमारा हाल वही पाकिस्तान वाला हो जाएगा कि वहां भी सौ रुपए से ऊपर का पेट्रोल है, तो हम भी वही करेंगे, हमें भी वही देना पड़ेगा। सरकार के पास कोई साधन तो बचा नहीं है। जब कोई साधन नहीं बचता तो ऑयल कंपनी की ओर देखती कि काम धेनु है, इसको निचोड़ दो, सोने देने वाली ये सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है, इसको निचोड़ो। जनता वही है साहब, ये जनता को पैसा देना है देश के लिए, देश के विकास के लिए। पच्चीस रुपए का लीटर एक्स गेट प्राइस अस्सी रुपए में बेच रहे हैं। जी हाँ, आप सोच सकते हो शोषण कौन कर रहा है। फैसला आपके हाथ में है। शुक्रिया आपका।